Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है चौदह नवंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से जरूर देखिए दोस्तों। इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो Unacademy का लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक को भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें दोस्तों, ताकि आपको इस तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले कल का जो क्वेश्चन था के वी टी वन का, कौन बनेगा टॉपर का सही जवाब क्या था? Ease of doing business index दो हज़ार उन्नीस में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर था? तो ये था दोस्तों राइट आंसर था न्यूजीलैंड, ठीक है। न्यूजीलैंड फर्स्ट नंबर पर है, इसमें इंडिया की रैंकिंग थी सेवेंटी सेवेंथ, ठीक है। इंडिया की रैंकिंग याद रखिएगा सतहत्तरवें स्थान पर था। इसमें भारत का बेस्ट अभी तक का प्रदर्शन था इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था मैंने, उनचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव दो हज़ार अठारह में उद्घाटन फिल्म कौन सी होगी? तो ये है ओलू, ठीक है, ओलू थी उद्घाटन फिल्म और ये गोवा में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। इसका पार्टनर इस बार जो स्टेट है वो है झारखंड। गोवा के सीएम है मनोहर पर्रिकर, राज्यपाल है मृदुला सिन्हा और गोवा 1961 में आज़ाद हुआ था पुर्तगाली से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और तीसरा क्वेश्चन मैंने पूछा था, हाल ही में किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डे के रूप में नामित किया गया? करेक्ट आंसर था झारसुगुड़ा हवाई अड्डा, झारसुगुड़ा हवाई अड्डा, ठीक है। और ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे, ठीक है, झारसुगुड़ा हवाई अड्डा। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, कल के जो हमारे बेस्ट सबसे आंसर दिया था वो थे आर कुमार जी। आर कुमार जी आपको बहुत बहुत बधाई, वेरी गुड, वेल डन, आपने बहुत ही बेहतरीन आंसर दिया था। ये देखिए स्क्रीन पे जो आपको दिख रहा है, ये कितना डिटेल के साथ इन्होंने दिया था। तो आपको भी ऐसे लिखना है दोस्तों। आप देख लेते हैं जो आज का जो सवाल है के वी टी टू, कौन बनेगा टॉपर, आज का सवाल है। तीन क्वेश्चन है आपके पास और आपको सभी को पार्टिसिपेट करना है, बेस्ट आंसर लिखना है, जिसका भी बेस्ट आंसर रहेगा उसका कल मैं नाम अनाउंसमेंट करूंगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को विश्व के पहले पूर्ण ऑर्गेनिक राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है? ऑप्शन दे रखे हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साहित्य में नोबेल पुरस्कार के विरोध पर निम्नलिखित में से न्यू अकादमी अवार्ड किसने जीता है? ऑप्शन दे रखे हैं, फटाफट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में डिटेल के साथ लिखनी पूरी जानकारी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट दो हज़ार अठारह में भारत को क्या रैंकिंग हासिल हुई है? ये तीनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। डेली मैं आपसे कौन बनेगा टॉपर एक सीरीज स्टार्ट किया हूँ, उसमें क्वेश्चन पूछता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। कल मैं आप नेक्स्ट वीडियो में नाम अनाउंसमेंट करूँगा, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स स्टार्ट करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपग्रह चौदह नवंबर दो हज़ार अठारह को इसरो द्वारा लॉन्च किए जाने वाले भू समकालिक उपग्रह लॉन्च वाहन मार्क थ्री द्वारा ले जाया जाएगा? उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option D, G sat twenty nine, ठीक है, जी सैट ट्वेंटी नाइन। देखिए आपको बता दें कि इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का G S L V mark three D two mission launch करेगा। और आपको बता दें कि यह मिशन भारत की उच्च प्रभाव क्षमता वाले संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी नाइन, ठीक है, जी सैट ट्वेंटी नाइन से ले जाएगा। और आपको बता दें कि जी सैट ट्वेंटी नाइन एक मल्टी बीम मल्टी बैंड संचार उपग्रह जिसका वजन है तीन हज़ार चार सौ तेईस किलोग्राम। इसके अलावा दोस्तों भू यह उपग्रह भू समकालिक उपग्रह लॉन्च वाहन मार्क थ्री द्वारा ले जाया जाएगा, ठीक है, मार्क थ्री। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। द्विपक्षीय अभ्यास समुद्र शक्ति जो 12 से 18 नवंबर 2018 तक आयोजित की जा रहा है, भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जाता है? तो किया जाता है इंडोनेशिया, ठीक है, समुद्र शक्ति इंडोनेशिया। देखिए भारत और इंडोनेशियाई नौसेना का द्विपक्षीय अभ्यास जो है समुद्र शक्ति, ये 12 से 18 नवंबर को आयोजित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य क्या है? द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना, समुद्री सहयोग का विस्तार करना, पारस्परिकता में वृद्धि करना और सर्वोत्तम प्रथाओं का आदान प्रदान करना, ठीक है। आपको बता दें कि पूर्वी नौसेना कमान के तहत विशाखापट्टनम में पूर्वी बेड़े का आईएनएस राणा इस अभ्यास में भाग ले रहा है, ठीक है। तो ये आपको इसमें याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इंडोनेशिया हो जाएगा करेक्ट आंसर। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर किया करें। टारगेट है इसमें पंद्रह हज़ार लाइक्स का, फटाफट वीडियो लाइक कर दें, इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको इस तरह की डेली वीडियोस मिलती रहे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 2018 में बैडमिंटन का फूजौ चीन ओपन किसने जीता है? तो जीता है केंटो मोमोटा ने। किसने? केंटो मोमोटा। केंटो मोमोटा ने ये बैडमिंटन का फूजौ चीन ओपन जीता है और उन्होंने अंतिम मैच में फाइनल के चाउ टीएन चेन को हराया है और ये उनका सातवां खिताब था, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि फूजौ चीन open H S B C world tour events का हिस्सा है और इसे सुपर 750 स्तरीय टूर्नामेंट के रूप में नामित किया गया है, ठीक है। 2018 का बैडमिंटन का फूजौ चीन ओपन किसने जीता? केंटो मोमोटा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कहाँ पर प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय सैनिकों की भूमिका की स्मृति में एक नई प्रतिमा का अनावरण किया गया? किया गया फ्रांस में, ठीक है। फ्रांस में प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय सैनिकों की भूमिका की स्मृति में एक नई प्रतिमा का अनावरण किया गया है। सात फुट लंबी कांस्य की प्रतिमा ब्रिटिश भारत के सैंतालीस सौ से अधिक सैनिकों के बीच मजदूरों को याद करती है जिन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान पश्चिमी मोर्चे पर अपनी जान गंवाई थी। आपको बता दें फ्रांस में विल्स गिस्सेन में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने एक अन्य स्मारक का उद्घाटन भी किया है। तो ये फ्रांस में। क्वेश्चन नंबर फाइव दोस्तों, किसने नवंबर 2018 को प्रतिष्ठित मुनिन बारकोटकी साहित्यिक पुरस्कार 2018 जीता है? देवभूषण बोरा, देवभूषण बोरा, ठीक है, उन्होंने जीता है। आपको बता दें कि उन्होंने निरोबाचान नामक साहित्यिक आलोचना पर अपनी पुस्तक के लिए पुरस्कार जीता, ठीक है, निरोबाचान, और इस पुरस्कार में उद्धरण और एक पट्टिका के साथ पचास हज़ार रुपये का नगद पुरस्कार भी शामिल है। इस पुरस्कार का नाम प्रसिद्ध लेखक, आलोचक, पत्रकार मुनीन बारकोटकी के नाम पर रखा गया, ठीक है। एक प्रसिद्ध लेखक और आलोचक है, पत्रकार मुनीन बारकोटकी के नाम पर रखा गया है, ठीक है। तो ये प्रसिद्ध मुनीन बारकोटकी साहित्यिक पुरस्कार देवभूषण बोरा, उनकी जो साहित्यिक है निर निरोबोचान, ठीक है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्टेनली का निधन हो गया, वह एक थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लेखक, ठीक है। देखिए आपको बता दें, कॉमिक लेखक स्टैनली का 12 नवंबर को निधन हो गया। वह Iron Man, the Fantastic Four, Spiderman, Daredevil और एक्स मैन समेत प्रतिष्ठित पात्रों के सह निर्माता हैं। तो ये आपको याद रखना है, Iron Man, the Fantastic Four, Spiderman, Daredevil और एक्समैन समेत प्रतिष्ठित पात्रों के सह निर्माता हैं। उन्होंने कॉमिक्स उद्योग को पुनर्जीवित करने के लिए जैक किर्बी, स्टीव डिक्टो जैसे कलाकारों के साथ मिलकर काम किया था, ठीक है। तो हाल ही में स्टैनली का निधन हो गया, वो एक थे लेखक, ठीक है, कॉमिक लेखक। सात नवंबर दो अठारह को माउंट गिलुए पर चढ़ने वाला पहला भारतीय कौन बन गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सत्यरूप सिद्धांत, ऑप्शन सी, ठीक है। देखिए भारतीय पर्वतारोहण सत्यरूप सिद्धांत माउंट गिलुए पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय बने हैं। पहाड़ का जो शिखर है इसकी ऊंचाई थी चार हज़ार तीन सौ सड़सठ metre, four three six seven metre, ठीक है। और आपको बता दें जून 2016 में उन्होंने सफलतापूर्वक माउंट एवरेस्ट पर भी चढ़ाई की थी। माउंट गिलुए पापुआ न्यूगिनी में दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है। माउंट गिलुए जो है ये पापुआ न्यूगिनी में दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है। आपको बता दें कि माउंट विल्हेम पापुआ न्यूगिनी का सबसे ऊंचा पर्वत है। माउंट विल्हेम पापुआ न्यूगिनी का सबसे ऊंचा पर्वत है, ये भी आपको याद रखना है। और जो माउंट गिलुए है ये दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है। तो नवंबर अठारह को माउंट गिलुए पर चढ़ने वाला प्रथम भारतीय कौन बन गए हैं? सत्यरूप सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसे अंतर्राष्ट्रीय निपटान बैंक द्वारा एशिया और प्रशांत के लिए मुख्य प्रतिनिधि नियुक्त किया गया? सिद्धार्थ तिवारी, ऑप्शन बी। किसको? सिद्धार्थ तिवारी को, ठीक है। और आपको बता दें कि वह एली रोमोला की जगह लेंगे जो 2008 से 2018 तक एशियाई कार्यालय के मुख्य प्रतिनिधि थे, ठीक है। याद नाम, नाम याद रखिएगा, एली रोमोलोना। और उन्होंने ग्लोबल फाइनेंशियल गवर्नेंस पर जी ट्वेंटी प्रतिष्ठित समूह के कार्यकारी सचिव के रूप में भी कार्य किया है। तो अंतर्राष्ट्रीय निपटान बैंक द्वारा एशिया और प्रशांत के लिए मुख्य प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है सिद्धार्थ तिवारी को। अगला क्वेश्चन है, विद्रोह का मुकाबला करने के लिए भारत और रूस के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? अभ्यास इंद्र 2018 ठीक है? ठीक है, इसका नाम है विद्रोह का मुकाबला करने के लिए भारत और रूस के बीच सैन्य अभ्यास इंद्र अभ्यास दो अठारह अठारह नवंबर से आयोजित किया जाएगा। और आपको बता दें कि अभ्यास मध्य प्रदेश के बबीना फील्ड फायरिंग रेंज में संयुक्त राष्ट्र के तहत आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। इसका उद्देश्य है दोनों देशों की पारस्परिकता को बढ़ाने के लिए संयुक्त योजना और आचरण का अभ्यास करना। एमपी में ये बबीना फील्ड फायरिंग में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। तो ये भारत और रूस के बीच अभ्यास इंद्र 2018 अगला क्वेश्चन है, कहाँ पर पहली वाटर हैंडलूम हट का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया है मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर में, ठीक है। मणिपुर के पहले वाटर हैंडलूम हट का उद्घाटन किया गया लोकटक झील में, याद रखिएगा लोकटक झील, ठीक है। विष्णुपुर जिले की लोकटक झील में पाँच वाटर हैंडलूम हट फुमडीस फ्लोटिंग बायोमास पर बनाई गई है। और आपको बता दें कि वाटर हैंडलूम हट का उद्देश्य है लोकटक झील में फूमडीस में रहने वाले बुनकरों की सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार करना, ठीक है। तो वाटर हैंडलूम हट का उद्घाटन मणिपुर लोकटक झील। मानव मस्तिष्क के समान काम करने के लिए डिजाइन किए गए दुनिया के सबसे बड़े सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? इसका नाम है स्पिननेकर, ऑप्शन बी स्पिननेकर, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर जिसे मानव मस्तिष्क की तरह काम करने के लिए डिजाइन किया गया है, पहली बार चालू कर दिया गया है। आपको बता दें कि spiking neural network architecture machine जो प्रति सेकंड 200 मिलियन से अधिक कार्यों को पूरा करने में सक्षम है। आपको बता दें कि स्पिननेकर मशीन को यूनाइटेड किंगडम में मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी द्वारा डिजाइन और बनाया गया है, ठीक है। इसको कहाँ बनाया गया है? इस मशीन को यूनाइटेड किंगडम में मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी में, मैनचेस्टर विश्वविद्यालय में डिजाइन और बनाया गया है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे मानविकी क्षेत्र में इन्फोसिस पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी कविता सिंह, ठीक है, कविता सिंह। देखिए आपको बता दें कविता सिंह को मानविकी क्षेत्र में सम्मानित किया गया था और आपको बता दें कि रूप मलिक को जीव विज्ञान के क्षेत्र में सम्मानित किया गया था, ठीक है, रूप मलिक को जीव विज्ञान के क्षेत्र में, और नलिनी अनंतरामन को गणितीय विज्ञान के क्षेत्र में सम्मानित किया गया था, ठीक है, नलिनी अंतररामन को, और इसके सतीश को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मानविकी क्षेत्र में इन्फोसिस पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया है? कविता सिंह को, और रूप मलिक को जीवन विज्ञान के क्षेत्र में, ठीक है, जीवन विज्ञान। अगला क्वेश्चन है, तेरह नवंबर दो अठारह को ब्राजील ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती? लुइस हैमिल्टन ने, ठीक है, Brazil grand prix Lewis Hamilton ने। देखिए दोस्तों, formula one champion Lewis Hamilton ने ग्यारह नवंबर दो अठारह को ब्राजील ग्रैंड प्रिक्स जीती है और यह हैमिल्टन के लिए सत्र की दसवीं और उनके करियर के बहत्तरवीं जीत है। आपको बता दें कि हैमिल्टन की जीत ने मर्सिडीज को कंस्ट्रक्टर चैंपियनशिप में जीतने में मदद की है और जो वेरस्टप्पन है दूसरे स्थान पर है, जबकि फेरारी के किमी रायकोनन तीसरे स्थान पर, ठीक है।
मैक्स वर्स्टेप्पन दूसरे स्थान पर। ठीक है, तो Brazil grand prix Lewis Hamilton ने। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो मैंने जो क्विज पूछा था उसका आंसर क्या था। निम्नलिखित व्यक्तित्व में से किसकी जयंती मनाने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी राइट आंसर था। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। सिंगापुर में ग्यारह नवंबर दो अठारह को आसियान शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण शुरू हुआ? ऑप्शन दे रखे हैं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा दोस्तों, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं। तो आज आप लोग डेली जो मैंने के वी टी कौन बनेगा टॉपर के साथ साथ इसका भी क्विज आपको पूरी डिटेल के साथ आसियान शिखर सम्मेलन के बारे में लिखेंगे। ठीक है, चलिए ठीक है दोस्तों, यदि आपने दोस्तों कल मैंने एक वीडियो बनाई है बहुत इंपॉर्टेंट टॉप 500 करेन्ट अफेयर्स दो अठारह की, फर्स्ट और सेकंड पार्ट यहाँ पे प्ले होगा, आप जरूर देख लें दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। यहाँ पे सेकंड चैनल की लिंक आएगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, प्लीज़ कमेंट करिएगा, वीडियो लाइक जरूर करिएगा, जिस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए दोस्तों, ताकि आपको ऐसी वीडियोस डेली मिलती रहे। Thanks a lot for watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।